हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे देखिए yes bank limited का चार्ट लगा हुआ है। आज हम लोग इसका थोड़ा एनालिसिस करेंगे और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि अब ये कब तक सर्किट ये कंटिन्यू हो सकता है। तो उससे पहले आप लोग वीडियो पे बने रहिए और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए अभी 16.35 पे ये बीएसई में इसका स्टॉक प्राइस चल रहा है। बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में अभी 16.35 पे चल रहा है और यहाँ पे कई सारे ब्लॉक डील्स हुए हैं। तो उसका पहले हम लोग जानकारी ले लेते हैं, उसके बाद मैं ये चीज़ बताऊंगा आपको कि आप लोग कैसे इसमें इन्वेस्टमेंट करके रख सकते हैं। और बहुत ही अच्छा शेयर है अभी ये लॉन्ग टर्म के लिए तो होने वाला है। ये देखिए अभी हम लोग अगर बीएसई में फर्स्ट हमारा ब्लॉक डील देखें तो 9:16 को हुआ है, 9:16 एएम को हुआ है। यहाँ पे फर्स्ट हमारा ब्लॉक डील देखने को मिला है और ये हुआ है देखिए इसमें हमारा कम से कम क्वांटिटी है एक करोड़ बीस लाख। यहाँ पे देखिए बारह लाख, बारह लाख के आसपास में है, बारह लाख सात हज़ार, बारह लाख सात हज़ार पाँच सौ पचास ये क्वांटिटीज़ यहाँ पे ट्रेड हुए हैं। बारह लाख सात, ये सात हज़ार पाँच सौ पचास क्वांटिटीज़ यहाँ पे ट्रेड हुए हैं। और उसके बाद ये अगर हमारा देखें तो ये टोटल प्राइस जो है वो थर्टीन, सिक्सटीन पॉइंट थर्टी फाइव के प्राइस पे, जो कि अभी मार्केट में अपर सर्किट चल रहा है, वहीं पे जाके ये ब्लॉक डील्स हुआ है कंप्लीट। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा फर्स्ट ब्लॉक डील था, उसके बाद इसमें सिर्फ बायर्स हैं। और 916 के बाद अगर हम लोग देखें तो 916 के बाद एक और ब्लॉक डील्स हुआ है यहाँ पे, जिसमें हम लोग ये 928 एएम को, 928 एएम को यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ टोटली कि ये कितना क्वांटिटीज़ यहाँ पे ट्रेड हुआ है, ये भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए 928 एएम को अगर हम लोग 928 एएम को अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे देखिए प्राइस जो है वही हुआ है 16.35 पे, 16.35 पे जो कि अपर सर्किट चल रहा है। और यहाँ पे 5 लाख क्वांटिटी, यहाँ पे 5 लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड होता, ये, अ, ब्लॉक डील में डील होता हुआ दिखा है। तो 5 लाख और 12 लाख कितना हुआ, 16 लाख। तो 16 लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड हुई है। तो देखिए इससे हम लोग को क्या पता चलता है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये, अ, यहाँ पे सर्किट में है। तो एवरी डे, एवरी डे इसमें सर्किट लग रहा है। तो कई सारे इन्वेस्टर्स बोल रहे हैं कि इसमें बाई कैसे किया जाए। तो इसमें सर्किट अगर है तो इसमें बाई तो आप लोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन ऐसे, ऐसे टाइम्स में या फिर ऐसे टाइम में एक ना एक बार तो मार्केट इसका ऊपर या नीचे होता है, तो उसी टाइम, उसी टाइम आप लोग इसको बाई कर सकते हैं। तो इसमें देखना पड़ेगा कि कैसे ये ट्रेड कर रहा है और या सर्किट खुल रहा है या फिर थोड़ा बहुत इसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिल रहा है। तो अगर पार्टिसिपेट करने का मौका मिल रहा है तो इसमें आप लोग ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए इसके रैली में। तो ये चीज़ हुआ हमारा पहला तो ब्लॉक डील्स हो गया, उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे देखने जाएँ तो देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पे सर्किट ये कब तक कंटिन्यू हो सकता है, सबसे बड़ा बात ये है, कई सारे इन्वेस्टर्स का ये डाउट है कि ये सर्किट कब तक कंटिन्यू होता रहेगा। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो एसबीआई का मैंने दूसरा वीडियो बनाया था उसमें एसबीआई कैपिटल का जो मैंने बताया था कि four point seventy, four point seventy percent का जो स्टेक है वो अभी एडिशनल होने वाला है और हो रहा है अभी four point seventy, four point seven zero percent का एसबीआई कैप का, एसबीआई कैप का जो एडिशनल होल्डिंग और वोटिंग राइट्स इसमें बढ़ने वाले हैं वो 4.70%। तो देखिए इससे कैसे आप लोग कैलकुलेट कीजिएगा, सबसे पहली बात मैं बताता हूँ, अगर किसी को थोड़ा भी ये चीज़ समझ में आ जाएगा तो वो आसानी से इजी तरीके से इसको कैलकुलेट कर लेगा। तो देखिए 4.70% का स्टेक इसमें बढ़ने वाला है। तो पहले हम लोग देखेंगे कि previous day, previous day NSE में इसमें एक करोड़, एक करोड़ तेरह लाख के आसपास में इसमें, एक करोड़ तेरह लाख के आसपास में इसमें, अ, ये ट्रेड होता हुआ दिखा है। जो भी क्वांटिटीज़ थे वो ट्रेड होते हुए दिखे हैं और उसके बाद जो वॉल्यूम था वो तीन करोड़ के आसपास में था। तो इसमें देखिए, इसमें हम लोग कैलकुलेट करेंगे कि total number of shares, total number of shares जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं yes bank के, yes bank के जितने भी टोटल नंबर ऑफ शेयर जो कि इसमें अवेलेबल हैं मार्केट में ट्रेड करने के लिए, उसका, उसका 4.70% आप लोग निकाल लीजिए। 4.70% हम लोग टोटल नंबर ऑफ शेयर्स जो कि ट्रेड होने के लिए मार्केट में है वहाँ से 4.70% को डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे अगर हमने 4.70 से डिवाइड कर दिया टोटल नंबर ऑफ शेयर्स से तो आ जाएंगे हमारे एक हमारे शेयर्स आ जाएंगे। मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे एक्स शेयर्स आ गए, ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए कि इतने शेयर्स आ गए, टोटल, टोटल शेयर्स आ गए यहाँ पे जो कि ट्रेड होने वाले हैं अभी, अ, ये, अ, मतलब अगर वोटिंग राइट्स लेना है तो यहाँ पे इतने नंबर ऑफ शेयर्स ट्रेड होने वाले हैं और यहाँ पे इतने ट्रेड, इतने शेयर्स बढ़ने वाले हैं, ठीक है। बात समझिएगा आप लोग, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स से अगर हमने 4.70 को डिवाइड कर दिया तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आ गए जो कि हमारे 5 या 6 दिन में या 10 दिन में ट्रेड होने वाले हैं। तो एक्स नंबर ऑफ शेयर्स हमारे आ गए यहाँ पे। मान लीजिए कि ये हमारा 10 करोड़ आ गया, ठीक है, 10 करोड़ यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आ गए जो कि अभी ट्रेड होने वाले हैं, जिसने मतलब कि ये बढ़ने वाला है स्टॉक। और अगर मान लीजिए कि एसबीआई कैपिटल इतना 10 करोड़ शेयर्स का ये, अ, ये लेने वाला है, मान लीजिए इसको एक्स को मैंने मान लिया 10 करोड़, ठीक है, तो 10 करोड़ का टोटल नंबर ऑफ शेयर्स अभी बढ़ने वाला है। तो रोज़ रोज़ अगर 1 करोड़ का इसमें, अ, बढ़ रहा है, रोज़ अगर 1 करोड़ का या 3 करोड़ मान लेते हैं, अगर 3 करोड़ का वॉल्यूम रोज़ आ रहा है और यहाँ पे total traded value, total traded value यहाँ पे 3 करोड़ है, लेकिन डिलीवरी इसमें से 85% का उठाया जा रहा है। तो अगर मान लीजिए यहाँ पे दो लाख, दो, दो करोड़, दो करोड़ शेयर्स यहाँ पे अगर ट्रेड हो रहे हैं रोज़ के रोज़ और इतने शेयर्स बढ़ रहे हैं जो कि ये 4.70% वाले हैं, तो 2 करोड़ अगर शेयर्स बढ़ रहे हैं तो इसमें 5 दिन तक यहाँ पे सर्किट लगेगा। आप लोग को इजी तरीके से समझ में आना चाहिए कि दस, 10 करोड़ का अगर टोटल शेयर्स आ गए जो कि ट्रेड होने वाले हैं और इसमें बढ़ने वाले हैं 4.70% बढ़ाने के लिए, तो यहाँ पे 5 दिन लगेंगे सर्किट, 5 दिन तक सर्किट लगेगा। क्योंकि, क्योंकि अगर मान लीजिए अगर 2 करोड़ एक दिन में ट्रेड हो रहे हैं और सर्किट लग जा रहा है और हमें बाई करने हैं 10 करोड़ शेयर्स, तो 5 दिन हमें सर्किट लगाने पड़ेंगे और 5 दिन तक सर्किट लगते रहेगा। तो ऐसे देखिए, ऐसे हम लोग total number of shares calculate करते हैं और वहाँ से हम लोग परसेंटेज डिफाइन करते हैं कि कितना परसेंट यहाँ से, अ, कोई भी, अ, इन्वेस्टर्स उठाने वाला है, कोई भी बड़ा इन्वेस्टर इसमें से 4.70 अगर उठाने वाला है तो उसका हम लोग टोटल नंबर ऑफ शेयर्स निकालेंगे कि ये कितने शेयर्स उठाने वाला है। सिंपल तरीका में ये कितना शेयर्स उठाने वाला है। तो अगर, अगर यहाँ पे 10 करोड़ शेयर्स उठाने वाला है तो 10 करोड़ में से एक दिन में हम लोग वॉल्यूम निकालेंगे, एक दिन का वॉल्यूम और डिलीवरी परसेंटेज कितना आ रहा है। तो एक दिन का डिलीवरी अगर हम लोग का 2 करोड़ आ रहा है, क्योंकि 85% का यहाँ पे डिलीवरी एवरी डे बन रहा है, एवरी डे थोड़ा डिफरेंस होता है लेकिन एक एवरेज लेके 85% का डिलीवरी यहाँ पे बन रहा है। तो अगर हम, अगर 85% डिलीवरी 2 करोड़ आता है तो यहाँ पे 5 दिन तक आपको सर्किट देखने को मिल सकता है। तो 5 दिन देखिए यहाँ पे तो 5 दिन हो गया अभी, लेकिन, लेकिन इसमें एक्स का वैल्यू ये 10 करोड़ नहीं है, 10 करोड़ से ज़्यादा है, ये 20 करोड़ भी हो सकता है, 30 करोड़ भी हो सकता है। तो 20 अगर इतना ज़्यादा हुआ तो यहाँ पे 10 दिन तक शेयर, ये सर्किट कंप्लीट, ये, ये कल, ये हो सकता है, कंटिन्यू हो सकता है। तो यहाँ पे ऐसे कैलकुलेट कीजिए आप लोग, ये इजी तरीका, बहुत ईजी तरीका है। एनएसई के जो ये चीज़ें हैं ऐसे ही कैलकुलेट की जाती है, तो यहीं से हम लोग देख सकते हैं। तो अगर कुछ भी अगर आपको पूछना हो तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिए, और अगर डाउट हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। Intangers India के चैनल पर विजिट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।